How to fix OnePlus 3 incoming call issues problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कैसे आप जो है अपने वन प्लस के डिवाइस में Incoming Call Problem Solve कैसे कर सकते हैं। इनकमिंग कॉल पे दोस्तों, ठीक है, अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आ रहा है, किसी भी तरीके का इशू हो रहा है, तो आप इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे अगर आपको इनकमिंग कॉल के रिलेटेड या फिर इनकमिंग कॉल स्क्रीन इश्यूज़ के रिलेटेड कुछ भी प्रॉब्लम है तो आप इस वीडियो को देखें। मैं आपको दोस्तों जो भी सॉल्यूशन बताने वाला हूँ आपको बस वही फॉलो करना है और आपका Problem Solved हो जाएगा। ठीक है, तो बस दोस्तों वीडियो को अंत तक देखना है, सॉल्यूशन को फॉलो करना है। वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करके bell icon को क्लिक करना है। अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पे फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको करना क्या है, आपको दोस्तों यहाँ पे चेक करना है आपका फ़ोन सर्विस का अपडेट हुआ है या नहीं हुआ है। ठीक है, तो आपको सिंपली प्ले स्टोर में जाना है और चेक करना है phone service, P H O N E phone service. तो जाने के बाद आपको चेक करना है और इस अप, इस ऐप को अपडेट करना है। ठीक है, आपका जो ऐप है यहाँ पे अपडेट होना चाहिए, तो अपडेट वगैरह कर लेना। अपडेट करने के बाद दोस्तों चेक करके देखें Problem Solved हुआ है या नहीं हुआ है। अगर Problem Solved हुआ है तो ठीक है, अगर नहीं हो रहा है तो जाइए मोबाइल के सेटिंग पर, स्क्रॉल डाउन करें, ऐप्स एंड नोटिफिकेशन पे क्लिक करके सी ऑल ऐप्स पर जाइए एंड then आपको यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करके फ़ोन सर्विस को सर्च करना है। उसके लिए आपको नीचे आना होगा, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो जाइए, जाने के बाद स्टोरेज एंड कैश पर क्लिक करें, क्लियर स्टोरेज पर क्लिक करके ओके कर देना और उसके बाद बैक कीजिए। बैक करने के बाद परमिशंस को अलाउ कीजिए। सारे परमिशंस अलाउ करने के बाद आपको बैक करना है, डिवाइस को रिस्टार्ट करना है, दोबारा से रीचेक करके देखना है, आपका Problem Solved हो जाएगा। ठीक है, साथ ही साथ दोस्तों आपका जो मोबाइल का कॉल बेरिंग है वो अगर दोस्तों यहाँ पे ऑन है तो उसको बंद करने के लिए जाइए कॉल सेटिंग पर, कॉलिंग अकाउंट्स पे क्लिक करें, मोर फ्यूचर पे जाके देखिए कॉल बेरिंग यहाँ पे लगा हुआ है, तो जाके चेक करें एक भी सेटिंग यहाँ पे ऑन है या नहीं है। अगर एक भी सेटिंग ऑन है तो आपको बंद करना होगा। ठीक है, उसके बाद आपका इनकमिंग कॉल यहाँ पे Problem Solved हो जाएगा। तो इस तरीके से आप अपने प्रॉब्लम फिक्स कर सकते हैं। अगर इससे काम बन जाता है तो ठीक है, अगर आपको अभी भी प्रॉब्लम आ रहा है तो मोबाइल को सेफ मोड पे रिबूट करें। उसके लिए पावर बटन को प्रेस एंड होल्ड करके रखना है, पावर ऑफ के बटन को दो सेकंड क्लिक करके रखना है और ओके कर देना है। इससे मोबाइल सेफ मोड पे रिबूट हो जाएगा और आपका Problem Solved हो जाएगा। बाय एनी चांस अगर आपको अभी भी प्रॉब्लम आ रहा है तो दोस्तों जाइए अपने मोबाइल के सेटिंग पर, स्क्रॉल डाउन करें, सिस्टम पर क्लिक करें और मोबाइल सॉफ्टवेयर अपडेट कीजिए। सिस्टम अपडेट पर जाइए, मैंने दोस्तों फ़िलहाल ही में अपडेट कर रखा है, तो आप भी सॉफ्टवेयर को अपडेट कर लेना। सॉफ्टवेयर जैसे ही दोस्तों अपडेट होगा आपका प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगा। तो इस तरीके से दोस्तों आप अपने Problem Solved कर सकते हैं, ठीक है। और दोस्तों हो सके तो अपना सिम को जो है इजेक्ट और इंसर्ट भी करके देखिए, तो इससे भी दोस्तों कई बार कॉल इश्यूज प्रॉब्लम जो है यहाँ पे फिक्स हो जाते हैं। तो आप ये सारे सॉल्यूशन करके देख सकते हैं। तो ये था दोस्तों कुछ सॉल्यूशंस आपके इनकमिंग कॉल के रिलेटेड। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching.